नमस्कार, मैं हूँ श्वेता झा और आप देख रहे हैं Aaj Tak. इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ahmed patel नहीं रहे। इकहत्तर साल के ahmed patel लंबे समय से बीमार चल रहे थे। एक महीने पहले उन्हें कोरोना हो गया था, जिसके बाद उनकी सेहत खराब चल रही थी। कुछ दिन पहले उन्हें गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया था। ahmed patel के बेटे फैसल पटेल ने ट्वीट कर ये जानकारी दी और लोगों से अपील की कि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करें, सोशल डिस्टेंसिंग रखें और भीड़ जमा ना करें। ahmed patel तीन बार लोकसभा सांसद और चार बार राज्यसभा सांसद रह चुके हैं। दो हज़ार एक में सोनिया गांधी के राजनीतिक सलाहकार के तौर पर काम कर रहे थे। तमाम बड़े नेताओं ने ahmed patel के निधन पर शोक जताया है। तो आपको हम बता दें, ahmed patel अब नहीं रहे हैं। कांग्रेस के बड़े नेता और दिग्गज नेता माने जाते हैं। कोरोना उन्हें हो गया था और एक महीने से लगभग वो बीमार चल रहे थे। उनके बेटे ने जो ट्वीट, Digvijay Singh ने ट्वीट किया है, एक अभिन्न मित्र, विश्वसनीय साथी चला गया। हम दोनों सतहत्तर से साथ रहे। कांग्रेसियों के लिए वो हर राजनीतिक मर्ज की दवा थे। कांग्रेस पार्टी उनका योगदान कभी नहीं भुला सकती। तो Digvijay Singh ने ये ट्वीट किया है। रामकिंकर सिंह हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं। रामकिंकर, ahmed patel उस जमाने के नेता रहे हैं जब कह लीजिए कि पार्टी को आ, सही में जरूरत भी थी एक अच्छे नेताओं की। वो ये, ये एक लीग रही है जो बड़े अच्छे और विश्वसनीय कांग्रेस के जो नेता रहे हैं उनकी लीग में ahmed patel रहे थे। उनका चला जाना वाकई एक बहुत बड़ा सदमा पार्टी के लिए।
बिल्कुल श्वेता, और जिस तरह से Digvijay Singh ने ट्वीट किया है उसमें साफ तौर पर उन्होंने एक सेंटेंस कहा है, कहा है कोई कितना भी असंतुष्ट हो, अगर वो आता था और ahmed patel से मिल लेता था तो वो संतुष्ट होकर बाहर जाता था। बड़े ही मृदुभाषी थे और कड़वा से कड़वा चीज, कड़वा से कड़वा शब्द वो बहुत मीठे तरह से बोलते थे। और यही वजह है कि उनकी सबसे बड़ी और सबसे खास पसंद जो है पूरे कांग्रेस में सोनिया गांधी उन्हें बहुत मानती थी और साफ तौर पर एक राजनीतिक सिपह सालार के तौर पर वो रहे। लेकिन अंतिम वक्त में अस्पताल में उनकी मौत हो गई और शाह फैसल ने बाकायदा ट्वीट करके बताया कि पच्चीस नवंबर को साढ़े तीन बजे ये पूरा जो वाकया है वो हुआ। और आपको बता दें कि अभी महीना भर हुआ था जब वो कोरोना से संक्रमित हुए थे और उन्होंने विंटर सेशन में पार्टिसिपेट भी किया था और उसके बाद से उन्होंने ये भी ट्वीट किया था कि मैं कोरोना संक्रमित हो गया हूं, लिहाजा जो मुझसे क्लोज कांटेक्ट में थे वो कृपया अपने तमाम जो कोविड के प्रोटोकॉल्स हैं उनका पालन करें। तो किसी ने सोचा नहीं था कि, कि इस तरह से वो चले जाएंगे। और ऐसे वक्त में शाह फैसल ने यह भी कहा है कि जो लोग हैं वो अगर शोक जताना चाहते हैं तो वो कोविड प्रोटोकॉल का पालन जरूर करें, भीड़ न लगाएं। यही वजह है कि तेईस crescent road, Mother Teresa crescent, जिस घर के बाहर मैं हूँ, यह ahmed patel का आवास है, जहाँ पर ahmed patel अपनी पत्नी और अपने बच्चे मुमताज और शाह फैसल के साथ यहाँ पर रह रहे थे काफ़ी दिनों से। लेकिन एक महीने से काफ़ी यहाँ के परिवार का आना जाना मेदांता अस्पताल था और लगातार उनकी सुध ले रहे थे, लेकिन किसी को ये पता नहीं था कि ये मनहूस सुबह उन्हें देखने को मिलेगी जब वो इस दुनिया में नहीं रहेंगे। लेकिन ऐसा कद्दावर नेता, ऐसा मृदुभाषी व्यक्तित्व और ऐसा शख्स जो सभी को साधना जानता हो। आपको याद होगा कि जब 2017 का राज्यसभा चुनाव हुआ था तो आखिरी बार काफी ज्यादा चर्चा हुई थी ahmed patel की, और बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो ahmed patel की जगह भी लेना चाहते हैं ताकि वो कम से कम जो राजनीतिक परिवार है, गांधी परिवार है, उसके बेहद करीब रह सके। अब लेकिन एक अपूरणीय क्षति है एआईसीसी के लिए, और एआईसीसी में साफ तौर पर इनका जो कद था शायद ही किसी नेता का वो कद हो।
बिल्कुल, आपने जो कुछ जानकारी दी राम किंकर, वाकई वो बिल्कुल सही है।
श्वेता,
उनसे एक बार मुलाकात भी हुई है। गुजरात, आपने आपने जिस दौर की बात आपने की थी उस समय गुजरात को लेकर काफ़ी चर्चा थी, राज्यसभा की सीट को लेकर उस समय काफ़ी चर्चा थी और काफ़ी मृदुभाषी जो आप कह रहे हैं, उनसे जो भी सवाल पूछा मैंने, उन्होंने बहुत ही आसानी से, बहुत ही सरलता से अपनी बात रखी और उन्होंने कहा कि राजनीति में कई तरह के षड्यंत्र, कई तरह की बातें होती रहती है, लेकिन मुझे अपना काम पता है और मुझे पता है कि किस तरह से यहाँ पर सारी चीजें ठीक हो जाएगी। बहुत जल्द आप देखिएगा सब कुछ यहाँ पर ठीक हो जाएगा और तमाम तरह की बातें। साढ़े तीन बजे, तीन बज के तीस मिनट पर आ, उनके बेटे फैसल पटेल ने जो ट्वीट किया है उस पे उन्होंने बताया राम किंकर कि तीन बज के तीस मिनट पर आ, उनका देहांत हो गया ahmed patel का। ये बताइए कि कोरोना उन्हें एक महीने पहले हुआ था, क्या उसके बाद उन्हें किस तरह की परेशानियां हो रही थी, क्या कुछ जानकारी मिल पाई है परिवार वालों से?
देखिए, जब वो थोड़े से असहज हुए उसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन काफ़ी ज़्यादा तबीयत जब खराब हो गई तो 18 नवंबर का दिन था, मुझे याद आता है, मुमताज ने, उनकी जो बेटी है, उन्होंने ट्वीट किया था और कहा था कि पिताजी की हालत अब स्थिर है, काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल हो गए थे, इंटेंसिव केयर यूनिट में रखा गया था जब उन्हें मेदांता अस्पताल की। उसके बाद से हालत स्थिर रही, लेकिन पिछले एक हफ्ते में उनकी स्थिति लगातार गिरती रही। और जैसा शाह फैसल ने अपने ट्वीट में भी कहा है कि जो मल्टी ऑर्गन फेल्योर है, यानी कई अंग जो है उन्होंने एक साथ काम करना बंद कर दिया, और यही जो वजह है वो मौत की मानी जा रही है कि इसी वजह से उनकी मौत हो गई और वो इस दुनिया में नहीं रहे। लेकिन लेकिन ख़ास बात यही है कि कोरोना का जो प्रोटोकॉल है, अब उस प्रोटोकॉल के तहत उनका शव यहाँ इस घर में लाया जाएगा या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन साफ तौर पर ट्वीट के जरिए उनके बेटे ने कहा है कि जो लोग शोक जताना चाहते हैं वो ज़्यादा भीड़ भाड़ न लगाएं। तो देखा जा सकता है कि वो ऐसे वक्त में गए हैं जब कोई उनका जो शोक है वो ठीक से नहीं कर सकता क्योंकि उसमें कोविड है। जाहिर तौर पर सावधानियां भी रखनी होगी क्योंकि जिस तरह से संक्रमण दिल्ली और एनसीआर में फैल रहा है उसमें काफी ज्यादा सावधानी और एहतियात बरतने की जरूरत है।
बिल्कुल रामकिंकर, इस वक्त आप उनके घर के बाहर ही मौजूद हैं, जानना चाहेंगे कि परिवार के अभी कौन-कौन से सदस्य घर में मौजूद हैं?
श्वेता। देखिए श्वेता, अभी कुछ देर पहले काफी ज्यादा अंधेरा था और यहाँ पर एक शख्स हैं सुरेश नाम के, वो इस घर के केयर टेकर हैं। पिछले 27 सालों से उनकी आंखों से आंसू थम नहीं रहे थे और उनका ये कहना था बहुत बुरा हुआ, किसी ने सोचा नहीं था कि इस तरह से वो इस दुनिया को छोड़कर चले जाएंगे। लेकिन उनका ये कहना था कि कभी उन्होंने आज तक 27 सालों के इतिहास में उन्हें बड़े जोर से या बड़े तेज आवाज में डांटा नहीं है, हमेशा बहुत अच्छे से, बहुत मीठे से उ, उ, उनसे बातचीत करते थे। लेकिन आज उन्होंने बताया कि जैसे ही सुबह का वक्त हुआ, अचानक से अस्पताल की तरफ से कोई सूचना मिलती है और उसके बाद से सभी परिवार के लोग भागे भागे वहां गए हैं। फिलहाल अभी यहाँ पर परिवार का कोई सदस्य नहीं है, गेट भी बंद है, इक्का दुक्का गाड़ियां आ जा रही हैं, लेकिन इन सब के बीच सारे लोग गमगीन हैं। सारे लोग जिस तरह से अब इस दुनिया में ahmed patel नहीं रहे, वो सभी अपने अपने तरीके से दुख जता रहे हैं। और मुझे याद आता है कि जब उन्नीस सौ पचहत्तर में इमरजेंसी लगी थी और उसके बाद से जब चुनाव हुआ था तो पहली बार ऐसा हुआ जब आ, ahmed patel जो है जीते और लोकसभा उन्होंने ज्वाइन की और उसके बाद से लेकर के देखा हमने तकरीबन आठ बार वो सांसद रहे।
जी
तो साफ दिखाता है कि किस तरह से उनका व्यक्तित्व है। लेकिन सत्ताईस सालों से यहाँ काम कर रहे केयर टेकर सुरेश ने एक बात कही और वो बात मुझे भी बहुत साल रही है। उसने ये कहा कि ahmed patel बार बार कह रहे थे कि उन्हें अपने जन्मभूमि में ही अंतिम सांस लेनी है, लेकिन कोरोना का काल है, ऐसे में काफी ज्यादा जो है सवाल उठता है।
जी बिल्कुल रामकिंकर, बिल्कुल आपके पास हम आएंगे, आपके पास हम आएंगे और जानकारी लेंगे। बेहद दुखद लम्हा है और घड़ी है ये, और कांग्रेस के लिए खास करके बहुत बड़ी।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।